नमस्कार दोस्तों, मैं रोहीने आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताऊंगी कि वाटसप में स्टाइलिश फॉन कैसे टाइप करते हैं वो भी कौन सा भी आप डाउनलोड किये बीना तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को फ्रेंज करना मद भी लेगा ताकि हमारे वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखते हैं कि हम बोल्ड लेटर्स में कैसे टाइब कर सकते हैं तो मैं पहले सिंपल लेटर्स में मैसेज करती हूँ जैसे हम नॉर्मली टाइब करते हैं ताकि आपको फरक समझ में आए जैसे हेलो फ्रेंड्स तो दोस्तों bold letters के लिए सिफ आपको ये letters star symbol में डालने हैं जैसे कि star hello friends और फिर से end में star तो देखिए letters bold हो गये हैं अब देखते हैं कि letters को italic style में कैसे लिखते हैं तो इसके लिए आपको underscore का sign लिखना पड़ेगा और उसके बाद आपका message जैसे hello friends और end में फिर से underscore तो आप देख सकते हैं कि ये letters italic style में send हो चुके तो friends अब देखते हैं कि sentence में से किसी भी word को या फिर पूरे sentence को हम cut कैसे करेंगी तो उसके लिए हमको symbol में जाके इस symbol को click करना होगा और message type कर दीजिए और फिर उस symbol को click कीजिए तो देखिए आपका message cut हो गया है तो आप देखते हैं fourth style इसके लिए फिर से symbol में जाएए और इस symbol को तीन बार click कीजिए और अपना message type कर दीजिए और फिर से उस symbol को तीन बार click कीजिए देखिए हमारा font change हो चुका है last trick अब जाते हैं किसी भी group पर तो अगर आप add a rate symbol पर click करते हैं तो देखिए आपको group में जितने friends हैं उनकी list मिल जाएगी अब आप जिस friend को message करना है उस पर click कर दीजिए तो देखिए उसका नाम लिख कर आ गया है blue color में अब उसके सामने message type करो और send कर दो तो अब आपके friend को पता चलेगा क्योंकि आपने उसका नाम लेकर message किया है है ना बढ़िया trick तो इन tricks को ज़रूर यूज कीजिए और आपको ये tricks कैसे लगी मुझे comment करके जरूर बताईए और वीडियो पसंद आए तो like, share और subscribe करना मन भी लेगा बढ़िया बढ़िया